हेलो वीवर्स आज हम बात करेंगे जिन लड़कियों के नाम का मुफरद अदद यानि सिंगल नमबर एक बनता है उनके बारे में ये किस मिजाज की होती है कौन कौन सी तारिख है इनके लिए अहिम है मुबारक दिन कौन से है कौन कौन सी बीमारिया इनको हो सकती है तो बने रही है आप हमारे साथ आपका हमारे चैनल बातिल मुकी अभर कोई सीखेगा में विलकम है किसी भी नेम का सिंगल नमबर की इस तरह निकाला जाता है इस वीडियो में भी हम जानेंगे अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अभी कर दें और बेल आइकन को भी जरूर दबाएं ताकि इस तरह की वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहें फोर इग्जैम्पल किसी के नम काशिफा फातिमा है तो उसका मुफरादाद कुछ इस तरह निकाला जाएगा काफ के 20, अलिफ के 1, शीन के 300, फे के 80, हे के 5, फे के 80, अलिफ के 1, तोई के 9, मीम के 40 और हे के 5 जब हमने इसका टोटल किया तो आया 541, 541 मुफराद अदद नहीं है, इसको तब तक हम जोड़ेंगे, जब तक मुफराद अदद ना आ जाए तो दोबारा जोड़ा, 5, जमा 4, जमा 1, बराबर 10, 10 भी मुफराद अदद नहीं है, 1, पलस 0, बराबर 1, तो इस तरह काशवा फातिमा का मुफराद अदद 1 आया जिन लड़कियों के नाम का सिंगल नंबर यानि मुफराद अदद एक होता है, वो अपने गुसे को जाहिर नहीं करती, ऐसी ओरतें अगर किसी काम को करने का एरादा कर लें, तो उसे करके ही छोड़ती है, ये गरत मंद होती है, और जिद्दी भी, ये दूसरों को अपनी पर चलाने की ख्वाईश मंद होती है, एक अदद की और अगर किसी से नाराज हो जाए, तो जल्दी से उसका दिल साफ नहीं होता, ये दोस्ती और दुश्मनी दिल से करती है, इसका अपना एक मिजज होता है, ये दूसरों के मिजज में ढल जाने की सलाहियत नहीं रखती, इसके खयालात मधभी होते हैं, ये औरतें शोहर परस्तो होती है, इनकी सबसे बड़ी खूबी ये है, कि ये पेट की पक्की होती है, अपने रास किसी को नहीं बताती, अगर मुहबत करने पर आ जाएं, तो अपना सब कुश कुर्बान कर देंगे, और अगर मुखाले पर पर आ जाएं, तो कहीं का नहीं छोड़ेंगे, ये बहुत जल्दी से किसी के चक्कर में नहीं आती है, जब भी किसी की तरफ माइल होंगी, सोश समझ कर ही माइल होंगी, इनके लिए एक, दस, उन्नीस और 28 तारीके आहिम होती है, संडे और मंडे इनके लिए मुबारक साब और शहत का इस्तिमाल करें, तो इनके लिए फायदे मंद साबित होगा, जिन बच्चों की तारीके पैदाईश का मुफरत अदद एक बनता है, उनको सबसे जादा एक नंबर का नाम ही रास आता है, जैनुरी, आक्टोबर और डेसेंबर में इनको अपनी सेहत का खयाल रख थैंक यू